नमस्कार, स्वागत है आपका Hcn News में। आपके साथ मैं हूं अनुष्ठा सिंह। उत्तर प्रदेश में अगले साल होने वाले विधानसभा चुनाव से पहले सियासी सरगर्मी तेज हो गई है। पिछले दिनों A I M I M chief Asaduddin Owaisi ने मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ को चैलेंज किया था। अब ओवैसी अपनी बात से पलट गए हैं। ओवैसी ने कहा कि योगी आदित्यनाथ को निजी तौर पर चैलेंज करने की बात नहीं की थी, बल्कि बात सियासी विरोध की है। हम अगर विरोध में हैं तो हम तो यही कहेंगे कि हम दूसरी पार्टी को सरकार बनाने नहीं देंगे। ओवैसी ने कहा कि ओम प्रकाश राजभर की पार्टी के साथ गठबंधन किया है, वे सभी दलों को अपने साथ जोड़ रहे हैं। पार्टी सौ से अधिक सीटों पर अपने उम्मीदवार उतारेंगी। asaduddin owaisi ने पिछले दिनों कहा था कि दो हज़ार बाईस में योगी आदित्यनाथ को मुख्यमंत्री नहीं बनने देंगे। इसके बाद वक्फ मंत्री मोहसिन रजा ने कहा था कि ओवैसी के चेहरे और योगी की धमक साफ नजर आ रही है। दरअसल कुछ दिन पहले ओवैसी ने उत्तर प्रदेश विधानसभा में सौ सीटों पर चुनाव लड़ने की घोषणा की थी, जिसके बाद से उत्तर प्रदेश की सियासी फिजा बदल चुकी है। अनुमान लगाया जा रहा है कि ओवैसी प्रदेश में छोटे दलों के साथ गठबंधन कर चुनाव लड़ेंगे। ओवैसी की चुनौती पर योगी आदित्यनाथ ने कहा था कि ओवैसी बड़े नेता है, विदेश के अंदर प्रचार करते हैं, उन्हें एक समुदाय विशेष का समर्थन प्राप्त है, लेकिन वे उत्तर प्रदेश के अंदर बीजेपी को चैलेंज नहीं कर सकते। बीजेपी अपने मुद्दों मूल्यों के साथ चुनावी मैदान में रहेगी। हम उनके चैलेंज को स्वीकार करते हैं। सीएम योगी ने कहा था कि उन्होंने कहा है कि हम नहीं आने देंगे तो बीजेपी इस बात को कहेगी कि पार्टी दो हज़ार बाईस में आकर ही रहेगी और बीजेपी की सरकार ही बनेगी। योगी ने कहा कि ओवैसी की अपनी पार्टी है, वे अपने मुद्दों पर चुनाव लड़ेंगे, जबकि हम अपने मुद्दों पर। asaduddin owaisi के पास उत्तर प्रदेश में ज्यादा कुछ खोने के लिए नहीं है। ऐसे हालातों में वो खेल को और बिगाड़ सकते हैं। ओवैसी पूर्वांचल में ओम प्रकाश राजभर के भागीदारी संकल्प मोर्चा के साथ है, वहीं दूसरी तरफ पश्चिमी और मध्य यूपी में चंद्रशेखर की आजाद समाज पार्टी से गठबंधन की चर्चाएं चल रही हैं। इसी बीच उत्तर प्रदेश में जीत के लिए A I M I M सांसद asaduddin owaisi का बिहार फॉर्मूला हुआ तैयार। उत्तर प्रदेश में अगले साल यानी दो हज़ार बाईस के फरवरी मार्च में विधानसभा के चुनाव प्रस्तावित हैं, लेकिन उससे सात आठ महीने पहले ही उत्तर प्रदेश में सियासी कैरम पर राजनीतिक पार्टियां अपनी गोटी सेट करने में जुट गई हैं। गुरुवार को जब asaduddin owaisi उत्तर प्रदेश के दौरे पर लखनऊ पहुंचे, फिर वहां bahraich में पार्टी के कार्यालय का उद्घाटन किया। इस तपा देने वाली जुलाई के महीने में सियासी तपीश को और बढ़ा दिया। यूपी में A I M I M का bahraich में खुला वो पहला दफ्तर जिसका उद्घाटन खुद ओवैसी ने किया। bahraich में asaduddin owaisi ने पार्टी कार्यकर्ताओं को संबोधित करते हुए कहा कि अब मुस्लिमों को ताश का जोकर नहीं बल्कि रिंग मास्टर बनने का समय आ गया है। लखनऊ में मीडिया से बातचीत करते हुए ओवैसी ने कहा है कि ये चुनावों के बाद तय करेंगे कि यहाँ का मुख्यमंत्री कौन बनेगा। इशारों इशारों में अखिलेश यादव पर निशाना साधते हुए ओवैसी ने कहा कि अब उत्तर प्रदेश में डेवलपमेंट की राजनीति चलेगी, एम वाई फैक्टर नहीं चलेगा बल्कि ए टू जेड गठबंधन चलेगा। ओवैसी की उत्तर प्रदेश में भी बिहार फॉर्मूला अपनाने की तैयारी है, क्योंकि बिहार के चुनाव में ओवैसी की पार्टी ने बीस उम्मीदवारों को उतारा था, जिनमें पांच को जीत मिली थी। इस तरह से उनका जीत का प्रतिशत तकरीबन पच्चीस फीसदी के आसपास था और कुछ ऐसे ही रणनीति उत्तर प्रदेश में ओवैसी और उनकी पार्टी तैयार कर रही है।
वहीं ओवैसी के उत्तर प्रदेश दौरे पर सरकार के मंत्री आनंद स्वरूप शुक्ला का साफ कहना है कि ओवैसी के उत्तर प्रदेश आने से बीजेपी पर कोई फर्क नहीं पड़ेगा। जो लोग ओवैसी और उनकी पार्टी को वोट देते हैं वे कभी बीजेपी के वोटर्स थे ही नहीं। इस पर आपकी क्या राय है, आप अपनी राय कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। देश और दुनिया की तमाम छोटी बड़ी खबरों से जुड़े रहने के लिए बने रहे हमारे साथ और देखते रहिए Hcn News. धन्यवाद।